Hello everyone, today we will read about email writing. Email writing क्या होती है कि डिजिटल मैसेजेस को एक्सचेंज करना। ये क्या कहते इसे क्या कहते हैं हम? ईमेल। राइट तो आज हम पढ़ेंगे ईमेल का जो फॉर्मेट होता है वो कैसा होता है। सबसे पहले हम उसके डूज एंड डोंट्स पढ़ते हैं। तो डूज और डोंट्स जो हैं वो क्या होते हैं वो देखेंगे कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। It should be brief. Use an informative subject line, write short sentences. It should give a clue to the content of the message. Don't write about irrelevant issues. Use simple and lucid language. Use a proper format. Avoid the use of all capital letters in a sentence. Review the email. Don't write any confidential information. Means कि जो ईमेल है वो आपको कैसी होनी चाहिए कि छोटी होनी चाहिए, ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं होनी चाहिए उसमें। जो सब्जेक्ट है वो इंफॉर्मेटिव होना चाहिए, मीन्स कि सब्जेक्ट जो है उसको पढ़ के समझ आ जाना चाहिए कि ये जो आप ईमेल है वो किस रिगार्डिंग लिख रहे हैं, क्यों लिख रहे हैं आप वो। उसके बाद है कि जो कंटेंट है मैसेज का वो सिर्फ क्या है कि क्लू दे रहा है आपको, मीन्स उसमें ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं है, बस आपको पता चल रहा है कि जो जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं सिर्फ वही बताई जा रही हैं और आ, कोई भी इररेलेवेंट इशू नहीं बताने हैं उसमें कि जो इररेलेवेंट चीज़ें हैं वो नहीं बतानी है। जैसे फॉर एग्जांपल कि आप इनविटेशन के लिए ईमेल लिख रहे हैं और उसमें आप बता रहे हैं कि मेरी बर्थडे पार्टी है, मैं आपको इनवाइट कर रहा हूँ और आप आओगे तो हम डांस का शो भी होगा वहाँ पे और जो है खाना भी मिलेगा, हम बहुत इंजॉय करेंगे। ये सब लिखने की ज़रूरत नहीं है। जब आप इनविटेशन के लिए ईमेल लिख रहे हैं तो उसमें क्या करना है कि आपको बताना है कि किस चीज़ की पार्टी है, किस दिन है और उसका टाइमिंग क्या है, बस। इससे ज़्यादा फालतू की चीज़ें उसमें नहीं होनी चाहिए। सिंपल लैंग्वेज यूज़ करनी है उसमें, शॉर्ट सेंटेंसेस होने चाहिए और जो फॉर्मेट है वो हमें प्रॉपर फॉर्मेट जो है वो फॉलो करना होगा। कोई भी उसमें कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन नहीं होनी चाहिए। कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन कौन सी होती है? जैसे कि अकाउंट नंबर्स हो गए, बैंक अकाउंट नंबर्स, या फिर हमारा आधार कार्ड नंबर हो गया, ये सब भी क्या होता है, कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन होती है, राइट। तो आइए अब हम इसका फॉर्मेट देखते हैं। तो इसका फॉर्मेट क्या है कि सबसे पहले लाइन में हमें क्या करना है कि फ्रॉम, देखिए ऐसे ही लिखना है, ये फ्रॉम है। अब फ्रॉम का मतलब क्या है कि जो ईमेल कर रहा है वो, सपोज करिए मैं ईमेल कर रही हूँ प्रिंसिपल सर को या फिर अपने फ्रेंड को कर रही हूँ, प्रिंसिपल सर को नहीं, मैं किसको करती हूँ, अपने फ्रेंड को कर रही हूँ। तो फ्रॉम में क्या आ जाएगा, मेरा ईमेल एड्रेस होगा।
टू, टू में क्या होगा, मेरे फ्रेंड का ईमेल एड्रेस होगा, ठीक है। अगर प्रिंसिपल सर को मैं कर रही हूँ तो यहाँ पे प्रिंसिपल सर नहीं लिखना है, क्या लिखेंगे हम, सर का ईमेल एड्रेस। अब वो जो भी है वही लिखेंगे। ये मैं क्यों कह रही हूँ आपको, ये एग्जाम्पल में मैं बताऊंगी बाद में। उसके बाद है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट का मतलब क्या है कि मैं किस रिगार्डिंग लिख रही हूँ, ठीक है। जैसे कि मैंने आपसे कहा था कि इनवाइट कर रही हूँ मैं बर्थडे पार्टी के लिए, तो मैं क्या लिखूंगी यहाँ पे, invitation for birthday party, right. उसके बाद क्या करना है आपको कि यहाँ पे एक ब्लैंक लाइन, सब्जेक्ट के बाद एक लाइन का गैप करना है, छोड़ देनी है एक लाइन। उसके बाद यहाँ पे आपको लिखना है डियर फ्रेंड, अगर आप अपने फ्रेंड को कर रहे हैं तो डियर फ्रेंड, राइट। और अगर, अम, आप टीचर्स को कर रहे हैं या फिर प्रिंसिपल सर को कर रहे हैं तो यहाँ पे क्या लिखेंगे आप, रिस्पेक्टेड सर या रिस्पेक्टेड मैम, राइट। उसके बाद आपको मैसेज लिखना है, जो भी आपको मैसेज देना चाहते हैं वो आप मैसेज लिखेंगे। फिर रिगार्ड्स, जैसे कि आप उसमें क्या लिखते थे कि अगर प्रिंसिपल सर को लिख रहे हो तो क्या लिखते थे, your obediently, yours obediently, ऐसे ही लिखते थे। यहाँ पे नहीं लिखना है, क्या लिखेंगे हम, रिगार्ड्स, और उसके बाद नेम या सिग्नेचर। ये फॉर्मेट है प्रॉपर जो कि हमें फॉलो करना है। इसके बाद चलिए अब हम एग्जाम्पल देखते हैं, उसी से पूरा आपको क्लियर हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, तो जो क्वेश्चन है वो देखिए, write an email to your father requesting him to engage a tutor for you. ये इनेज नहीं है, प्लीज़ इसको करेक्ट करें। ये क्या है, इंगेज, कि अपने फादर को एक ईमेल लिखो। किस, किस रिगार्डिंग लिखनी है आपको, कि एक, अ, ट्यूटर के रिक्वेस्ट कर रहे हैं आप ट्यूटर के लिए कि वो आपके लिए एक ट्यूटर का अरेंजमेंट कर दे, राइट। तो चलिए अब हम लिखते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था, सबसे पहले हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, फ्रोम आशुतोष। देखिए फ्रोम के बाद जैसा लिखा हुआ है आपको as it is he format follow करना है। देखिए ये यहाँ तक तो बिल्कुल सेम होगा, जहाँ पे ये Ashutosh at the rate Gmail dot com लिखा हुआ है ये चेंज हो जाएगा। जो भी आप अपना एड्रेस है वो लिखेंगे यहाँ पे। और देखिए आशुतोष ये नाम है, लेकिन इसका जो फर्स्ट लेटर है वो कैपिटल नहीं है। किसी भी ईमेल आईडी में जो कैपिटल लेटर्स है वो यूज़ नहीं होते हैं, तो आप भी यहाँ पे नहीं करेंगे, ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। उसके बाद है to, Rohit Kumar at the rate Gmail dot com.
तो यहाँ पे आप क्या करेंगे कि जिसको आप भेज रहे हैं, अब यहाँ पे इसने क्या बोला है, टू your father. अब यहाँ पे father at the rate Gmail dot com नहीं करना है, जो भी आपके पिताजी का नाम है वो लिखना है और मीन्स उन्हीं का ही ईमेल एड्रेस आपको लिखना है जो भी है उनका। उसके बाद हम क्या लिखेंगे, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट देखिए यहाँ पे लिख दिया इसने, request to engage a tutor, यही था। उसके बाद आपको एक लाइन जो है वो ब्लैंक छोड़नी है, यहाँ पे इसने नहीं की है लेकिन आप कर लेना क्योंकि उसने बताया है, राइट, फॉर्मेट में ही दिया गया है ना ये। उसके बाद देखिए अब यहाँ पे क्या है, डियर पापा, I have received my report card for the first term exams, कि मुझे मेरे फर्स्ट टर्म एग्जाम का रिपोर्ट कार्ड मिल गया है। I have not secured good marks in English, math and science. मैंने इंग्लिश, साइंस और मैथ में अच्छे अंक प्राप्त नहीं किए हैं। My poor score is worrying me, मेरे खराब अंक मुझे परेशान कर रहे हैं। So I request you to engage a tutor for me in these subjects. इसीलिए uh, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरे लिए आप एक ट्यूटर का, ट्यूटर को हायर करें, अरेंज करें इन सभी सब्जेक्ट्स में। अब देखिए उसके बाद मैंने कुछ नहीं लिखा है यहाँ पे कि आपकी आ, आ, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, जैसे आप उसमें लिखते थे ना लेटर में कि आपकी आ, बहुत कृपया होगी, थैंकिंग फॉर this, ये सब लिखने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वही लिखनी है। और उसके बाद क्या लिखेंगे आप, रिगार्ड्स और फिर नाम। आशुतोष है यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे मैंने कैपिटल लेटर ही यूज़ किया है, देख लीजिए आशुतोष में ए कैपिटल ही लिखा है। मैंने आपसे बताया है कि जो ईमेल आईडीज़ होती हैं उनमें कैपिटल लेटर्स यूज़ नहीं होते हैं। बस यही चीज़ें हैं जो आपको ध्यान देना है। अच्छा, अब इसके अलावा जो ईमेल ईमेल लिखने के लिए आती हैं वो क्या होती हैं, जस्ट सेम होती हैं। किसके जैसी, लेटर और एप्लीकेशन के जो सब्जेक्ट आते हैं ना, सेम वैसे ही होती है। सपोज़ कीजिए कि मैं आपको कह दूं कि चलिए आप बीमार हैं, उसके लिए आप दो दिन की छुट्टी चाहिए, ईमेल लिख दो सर को, प्रिंसिपल सर को। तो क्या लिखूंगी मैं यहाँ पे, write an email to your principal requesting him for two days leave of sickness, means बीमारी के लिए, राइट right? या फिर मैं आपसे कह दूं कि फुल फी कंसेशन के लिए ईमेल लिख दो। तो बेटा वो सब आपने किया हुआ है पहले ही। सिर्फ क्या होगा यहाँ पे कि ये वाला जो मैटर है ना, ये तो पूरा का पूरा सेम ही रहेगा और फालतू की चीज़ें नहीं लिखनी है इसमें, जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं, रेलेवेंट चीज़ें हैं, बस वही लिखनी है, राइट। अब अगर लेटर की तरह से अगर हम बात करें कि आप अपने इनविटेशन के लिए तो मैंने आपको बता दिया है, सपोज करिए थैंकिंग लेटर आप लिखते थे ना, तो यहाँ पे आप थैंकिंग ईमेल लिख रहे हैं, राइट। तो उसमें क्या करेंगे आप, ये तो बिल्कुल सेम ही रहेगा, ये वा, ये वाला जो पोर्शन है इसका कंटेंट तो सेम ही रहेगा, सिर्फ चेंज क्या होगा, यहाँ पे आप अपना लिखेंगे। और ध्यान देंगे इस एक चीज़ का, सुने, जो ये फ्रॉम है, ऐसा ना हो कि आप यहाँ पे तो आशुतोष लिख रहे हैं, सपोज अपना नाम लिख रहे हैं, और ये जो रिगार्ड्स है ये किसी और का नाम लिख रहे हो, ऐसा मत करना, क्योंकि ये एक ही पर्सन का नाम होगा, ये भी और ये भी, राइट। तो आपको फिर उसी के अकॉर्डिंग ही ईमेल्स लिखनी है। Thank you.